नमस्कार मैं हूँ प्रशान्त भारद्वाज और आप देख रहे हैं न्यूस्रूम पोस्ट कतर में फीफा वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले ही विवादों से उसका नाता जुड़ गया था इस टूर्नामेंट के लिए कई सालों से तैयारियां चल रही थी 200 अरब डॉलर से भी जादा के स्टेडियम, मेट्रो लाइन और टूर्नामेंट के लिए जरूरी नए बुनियादी धाचे के निर्मान को लेकर हजारों की संख्या में प्रवासी मजदूरों को काम पर लगाया था कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि इस काम के दोरान ही तैयारियों के बीच सैकणों मजदूरों की मौत भी हुई मीडिया रिपोर्ट्स में वर्ल्लकप की तैयारियों के दोरान हुई इन मौतों के आंकले को हजारों में बताया गया इन रिपोर्ट्स के बाद मानवा अधिकार संगत्यनों और कारेकरताओं ने कतर पर सवाल उठाते हुए उसकी जमकर आलोजना भी की दुनिया के कई देशों ने भी मजदूरों के साथ हुई कतर की जात्ती की निंदा की लेकिन अब पहली बार कतर के किसी सीनियर अधिकारी ने ये कुबूल किया है कि मजदूरों की मौत को लेकर जो दावे किये जा रहे हैं वो सही है हलाकि संख्या में अंतर जरूर है फीफा वल्ड कप की तैयारियों में कितने मजदूरों ने अपनी जान गमाई इसका भी एक आंगडा मिल जरूर गया ये खुलासा खुद फीफा वल्ड कप के आयोजन से जुड़े कतर के एक शीर्ष अधिकारी हसन अल थावाडी ने किया है हसन कतर की डिलीवरी और लीगेसी से जुड़ी शीर्ष समीती के महासचिव है उन्होंने ब्रिटिश पत्रकार पियर्स मॉर्गन को दिये एक इंटर्व्यू में कहा कि तैयारियों में करीब 400 से 500 के बीच लोगों की मौत हुई है पियर्स ने इस इंटर्व्यू की एक क्लिप को सोशल मीडिया पे शेयर भी किया वहीं शीर्ष समीती और कतर की सरकार ने इस मामले पर चुपी साथ रखी कतर सरकार के मताबिक 2010 और 2019 के बीच देश में पुल मिलाकर 15,021 प्रवासियों की मौत हुई दगारजियन की रिकोर्ट में बताया गया कि जब से कतर को फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी मिली है तब से 2021 तक वहाँ 6,500 से भी जादा प्रवासी कामगारों की मौत हुई ये सब ही भारत, पाकिस्तान, नेपाल, पांगलादेश और श्रीलंका जैसे देशों के रहने वाले थे हलागे सरकार ने इन मौतों को स्थान, कारिय या फिर बाकी चीजों के हिसाब से नहीं बाटा कतर सरकार ने ये भी बताया कि फीफा वर्ल्ड कप स्टेडियम बनाने के लिए 30,000 विदेशी मजदूरों को लगाया गया था इन सब के इतर अंतर राष्ट्री एश्ट्रम संगठन ने ये पाया कि 2020 में 50 लोगों की काम के दौरान मौत हुई पांस सो गंबीर रूप से खायल हुए और 37,600 लोगों को हलकी से मध्धम चोटें आई थी तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलाल इतना ही फीफा वर्ल्ड कप की तैयारियों के दौरान अपनी जान गवाने वाले मजदूरों की संख्या पर कतर के कबूल नामे को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें और चैनल से अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए कीजे इज नहीं आपसे जाएंगे आपसे थाज़ एसने आपसे पहला कि जोल शेएं अपसे एक मुझपभान कर दोश्खवार जयरूर जानकारी के नहीं जापसे बना कि अंब भाता हैं वहार आपसे लोग में याम चाने भाधस्ते लिएज़वार जापसे के लिए प्या में आपसे